Hello and welcome friends, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम जीएस और करंट से रिलेटेड क्वेश्चन सीरीज़ कर रहे हैं जो आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन, और प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत के नीरज चोपड़ा ने पुर्तगाल में लिस्बन के सिरडे डी लिस्बोआ में भाला फेंक प्रतियोगिता में निम्न में से कौन सा पदक जीता है? तो नीरज चोपड़ा किससे संबंधित है? भाला फेंक से। तो इन्होंने अभी जो लिस्बन के सिरडे डी लिस्बोआ में प्रतियोगिता हुई इसमें कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या कोई नहीं? तो नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। कौन सा? स्वर्ण पदक। इन्होंने 83.8 मीटर तक की दूरी पर तक भाला फेंका। इतनी, इतनी दूर तक भाला फेंकने वाले ये अकेले थे उस प्रतियोगिता में। और इतना ही नहीं, 80 मीटर से भी ज़्यादा किसी ने भाला नहीं फेंक पाया, मतलब कोई इनके आसपास भी नहीं था। तो इन्हें कौन सा मिला? स्वर्ण पदक। विश्व रक्तदाता दिवस, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 8 मार्च, 12 अप्रैल, 14 जून या फिर 12 दिसंबर। तो विश्व रक्त, रक्तदाता दिवस क्यों मनाया जाता है? ताकि जो ब्लड बैंक में, अ, खून की कमी से लोग मर जाते हैं वो उनकी जान ना जाने पाए। तो जो खून की कमी से मर जाते हैं तो खून की कमी से लोगों की जान ना जाने पाए। ठीक है, तो कब मनाया जाता है? 14 जून को। कब मनाया जाता है? 14 जून को। 14 जून को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 14 जून को जिस, आ, कार्ल लैंडस्टीनर का बर्थडे है, जिन्होंने ब्लड ग्रुप की खोज की थी और उसके लिए उन्हें 1930 में नोबेल भी दिया गया था। किसे? कार्ल लैंडस्टीनर को 1930 में ब्लड ग्रुप की खोज के लिए नोबेल दिया गया था, नोबेल प्राइज। किसकी? ब्लड ग्रुप की खोज के लिए। तो अभी हाल ही में 14 जून को विश्व रक्तदाता दिवस मनाया गया। तो इस 2021 की थीम क्या थी? 2021 की थीम की बात करें तो थी give blood and keep the world beating. क्या थी? Give blood and keep the world beating, रक्तदान करके दुनिया को हराते रहो, 2021 की थीम थी। तो विश्व रक्तदाता दिवस का मनाया जाता है 14 जून को, जो कि कार्ल लैंडस्टीनर का जन्मदिन है। ठीक है, चलिए, सिविल सेवाओं में शामिल होने के इच्छुक लोगों के लिए मुफ्त कोचिंग छात्रवृत्ति की घोषणा की है। किसने की है? नीति आयोग, सोनू सूद, प्रधानमंत्री या फिर रजनीकांत। तो जो मुफ्त कोचिंग स्कॉलरशिप दी जा रही है तो किसके द्वारा दी जा रही है? सूद चैरिटी फाउंडेशन के द्वारा। किसके द्वारा? सूद चैरिटी फाउंडेशन के द्वारा।
सूद चैरिटी फाउंडेशन के द्वारा। तो किसके द्वारा दी जा रही है? किसने की घोषणा की? सोनू सूद ने। आप अगर आपको छात्रवृत्ति चाहिए इससे तो आप यहाँ पे जाकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। वहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट्स होगी, वो आपको फुलफिल करना होगा, तो आपको भी उसमें से हो सकता है कि आपका नंबर भी आ जाए। ठीक है, तो मुफ्त कोचिंग छात्रवृत्ति किसने देने की घोषणा की है? सोनू सूद ने। मुफ्त क्या छात्रवृत्ति स्कॉलरशिप तो मुफ्त ही होती है वैसे भी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारत में किस मुगल शासक ने बीबी का मकबरा बनवाया था? शाहजहां, बहादुर शाह जफर, इल्तुतमिश या फिर औरंगजेब? तो क्या लिखा? मुगल शासक। तो इल्तुतमिश तो मुगल शासक था ही नहीं, तो तीन ऑप्शन बचते हैं आपके पास, शाहजहां, बहादुर शाह जफर और औरंगजेब। तो बीबी का मकबरा किसने बनवाया था? औरंगजेब ने। किसने? औरंगजेब ने। कब? 1660 में। किसके लिए बनवाया था? अपनी पहली पत्नी दिलरास बानो बेगम के लिए। दिलरास बानो बेगम के लिए। कहाँ पर है? औरंगाबाद। बीबी का मकबरा कहाँ पर है? औरंगाबाद, महाराष्ट्र। बिहार नहीं, औरंगाबाद महाराष्ट्र वाला। किसके लिए? दिलरास बानो बेगम के लिए। किस कब बनवाया था? सत्रहवीं शताब्दी या 1660 में। चलिए देखते हैं। ये रहा ताजमहल और ये बीबी का मकबरा, इसकी कॉपी है। कॉपी क्या दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आ रहा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। शिवाजी ने जो भूमि पर कर लगाया था उसे क्या कहते हैं? भूमि कर, चौथ या फिर गृह कर। तो शिवाजी के द्वारा जो भूमि पर कर, कर लगाया गया था वो किस लिए लगाया था? ताकि चोरी, डकैती और आक्रमण से सुरक्षा दे सकें। तो उसके लिए एक आ, कह सकें एक सैलरी के तौर पे या कहें एक प्रकार से टैक्स था एक, किसके लिए? चोरी से बचाने के लिए और आक्रमण से बचाने के लिए एक प्रकार का टैक्स था जिसे भूमि कर लगाया जाता था। तो उसे क्या कहते थे? चौथ। क्या कहते थे? चौथ, जो कि राज्य के आय का एक चौथाई हिस्सा होता था। ठीक है, तो कौन सा कर लगाया था? चौथ। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? C Rajagopalachari, J B Kripalani, Jawaharlal Nehru, Maulana Abul Kalam Azad. तो निम्न में से कौन से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे अगस्त 1947 या फिर विभाजन के समय? तो कौन थे? जे बी कृपलानी। कौन थे? J B Kripalani. J B Kripalani को अध्यक्ष बनाया गया था नवंबर 1946 में, मेरठ अधिवेशन। कौन सा अधिवेशन हुआ था? मेरठ अधिवेशन, उसमें अध्यक्ष बनाया गया था। कब तक रहे थे जी? नवंबर 1947 तक। 1946 से लेके नवंबर 1947 तक कांग्रेस के अध्यक्ष थे और इसी बीच भारत आज़ाद हुआ था। कब? अगस्त 1947 को। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी।
अठारह का प्रथम विद्रोह कब हुआ था? उनतीस मार्च अठारह सत्तावन, उनतीस फरवरी अठारह सौ सत्तावन, उनतीस मई अठारह सौ सत्तावन या फिर उनतीस अप्रैल अठारह सौ सत्तावन। तो निम्न में से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कब हुआ था? कब हुआ था? उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन। कब हुआ था? उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन। कहाँ किया गया था? बैरकपुर छावनी। बैरकपुर छावनी किसके द्वारा? मंगल पांडे के द्वारा। तत्कालिक कारण क्या था? धार्मिक कारण बोल सकते हैं, धार्मिक भावना का, धार्मिक भावना, भावनाओं को आहत करने के लिए। क्यों? क्योंकि जो इनफील्ड राइफल थी उसमें जो नए कारतूस डलते थे आ, उसमें ऐसा अफवाह थी या सच था कि उसमें सुअर की और गाय की चर्बी मिलाई जाती है और उस कारतूस को मुंह से खींचना पड़ता था। तो उसी के विरोध में मंगल पांडे ने विद्रोह कर दिया, जो धीरे धीरे करके एक बड़ा रूप ले लिया विद्रोह का। कब हुआ था? उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन में। किस मुगल सम्राट के काल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया था? बहादुर शाह जफर, शाहजहां, जहांगीर या फिर औरंगजेब। तो निम्न में से किसने इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी, किसके काल में? तो किसके काल में हुई थी? शाहजहां के नहीं, शाहजहां तो बाद में, जहांगीर के काल में। किसके? जहांगीर के काल में। कब? 1611 में। कहाँ पे हुई थी? मछलीपट्टनम या फिर मसूलीपट्टनम। कहाँ पे हुई थी? मछलीपट्टनम या फिर मसूलीपट्टनम। कब? 1611 में, जो एक अस्थायी बस्ती थी। और ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थायी बस्ती की स्थापना हुई थी 1613 में सूरत में। कहाँ पर? सूरत में, जो कि एक स्थायी बस्ती थी। और अस्थायी कब थी? जहांगीर के काल में ही 1611 में मसूलीपट्टनम में। गुप्त काल के किस कवि, किस शासक को कविराज कहा जाता है? गुप्त काल के किस शासक को कविराज कहा जाता है? श्रीगुप्त, समुद्रगुप्त, विक्रमादित्य या फिर स्कंदगुप्त। तो समुद्रगुप्त को कविराज कहा जाता है। किसे? समुद्रगुप्त को। इनके कुछ सिक्के भी मिले हैं जिन पे इन्हें बीणा बजाते हुए दिखाया गया है। तो कविराज किसे कहा जाता था? समुद्रगुप्त को। किस संधि के परिणाम स्वरूप विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई थी? डरबन संधि, मराकेश, रोम या फिर पेरिस। तो डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुई थी? डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस। ठीक है, किसके द्वारा की गई थी? मराकेश संधि। किसमें? मराकेश संधि हुई थी उन्नीस सौ चवालीस में, सॉरी उन्नीस सौ चौरानवे में।
मराकेश संधि कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरानवे में। इसमें डब्ल्यू टी ओ की स्थापना की बात की गई थी, जो उन्नीस सौ पंचानवे में बना। इसका प्रस्ताव किसने रखा था? तो आर्थर डंकल। आर्थर डंकल ने इसे प्रस्ताव किया था, जो कि गेट के महासचिव थे। तो डब्ल्यू टी ओ की स्थापना किस संधि के तहत हुई थी? मराकेश संधि। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन केमिकल एंड बायोलॉजिकल हथियार व तकनीक के विस्तार को नियंत्रित करता है? Nuclear supplier group, missile technology control regime, Wassenaar arrangement या फिर ऑस्ट्रेलियाई ग्रुप। तो chemical and biological weapons and technique को कौन नियंत्रित करता है? ऑस्ट्रेलियाई ग्रुप। कौन करता है? ऑस्ट्रेलियाई ग्रुप। ऑस्ट्रेलिया ग्रुप कब बना था? 1985 में। लेकिन भारत इसमें कब शामिल हुआ? अभी तीन साल पहले। कब? 2018 में। भारत कब शामिल हुआ? 2018 में। लेकिन ऑस्ट्रेलिया ग्रुप बना कब था? उन्नीस सौ पिचासी में। निम्नलिखित में से कौन सी रिट, कौन सी रिट केवल किसी सरकारी पदाधिकारी के विरुद्ध जारी की जा सकती है? सरकारी पदाधिकारी, उत्प्रेषण, अधिकार परीक्षा, परमादेश या फिर बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो निम्न में से कौन सी रिट सरकारी पदाधिकारी के विरुद्ध जारी की जा सकती है? तो सरकारी पदाधिकारी के विरुद्ध जारी क्यों की जाती है? क्योंकि वह अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करता है या कर्तव्यों के पालन से मना कर देता है, तो इसलिए उसके खिलाफ रिट जारी की जा सकती है। उस रिट को क्या बोलते हैं? परमादेश, मैंडमस। क्या बोलते हैं? परमादेश या फिर मैंडमस। किस लिए? अपने कर्तव्य का पालन न करने के लिए। सरसरी की बात करें, सरसरी क्या करती है? जो उच्च न्यायालय होती है वो अधीनस्थ न्यायालय को जारी करती है अपनी सीमाओं के उल्लंघन के लिए। किसके द्वारा? उच्च उच्च न्यायालयों को अधीनस्थ न्यायालय, जैसे सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को कर सकती है, हाई कोर्ट अपने अधीनस्थ न्यायालय सबऑर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं उनको कर सकती है अगर वो अपनी सीमाओं का उल्लंघन करते हैं। क्यू वारंटो, क्यू वारंटो किसी व्यक्ति से ये पूछा जाता है कि आपने कोई काम किस आ, किस शक्ति का है या किस पावर का प्रयोग करते हुए कोई काम किया है, उस काम को आपको करने का अधिकार था क्या जो आपने काम किया है, तो उसके लिए क्या होता है? अधिकार परीक्षा। बंदी प्रत्यक्षीकरण, बंदी प्रत्यक्षीकरण होता है किसी को ज़बरदस्ती कैद करके रख लेना, तो उसके लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण होता है, हेबियस कॉर्पस। बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब होता है बंदी को पेश किया जाए या फिर हाजिर किया जाए, ठीक है। तो सरकारी पदाधिकारी के विरुद्ध कौन सी रिट जारी की जाती है? परमादेश, मैंडमस।
विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष कहाँ स्थापित है? गुजरात, पश्चिम बंगाल, केरल या फिर असम? तो विश्व का सबसे बड़ा सोलर ट्री, सोलर वृक्ष कहाँ पर है? दुर्गापुर, जो कि पश्चिम बंगाल में है। तो कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में। इसकी क्षमता कितनी है? 11.5 किलोवाट, साढ़े ग्यारह किलोवाट, 11.5 किलोवाट इसकी बिजली की क्षमता है। यह सोलर ट्री जो कि बंगाल के दुर्गापुर में लगा हुआ है। किसमें लगा है? सेमरी में लगा हुआ है, जो कि सी एस I R की संस्थान है। प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? प्रोजेक्ट एलिफेंट की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे या फिर उन्नीस सौ चौहत्तर। तो प्रोजेक्ट एलिफेंट क्यों लाया गया था? ताकि हाथियों का संरक्षण और रखरखाव किया जा सके, उनकी जो टस्क होते हैं ना, मतलब हाथी दांत, उनकी कालाबाजारी को रोका जा सके। तो इसलिए प्रोजेक्ट एलिफेंट लाया गया था। कब लाया गया था प्रोजेक्ट एलिफेंट? उन्नीस सौ बानवे में। कब लाया गया था? उन्नीस सौ बानवे में, नाइनटीन नाइन्टी टू में। किसके द्वारा? पर्यावरण एवं वन मंत्रालय, पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के तहत लाया गया था इसको। और इसका उद्देश्य एक और था कि जो माइक है ना, एम आई के ई माइक, इसको लागू करना, इसके प्रभाव। माइक का मतलब क्या है? Monitoring of illegal killing of elephant. क्या है? Monitoring of illegal killing of elephants को रोकना। माइक किसके तहत काम करता है? साइट्स, जो कि फ्लोरा एंड फौना स्पीसीज के लिए इलीगल ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए। तो प्रोजेक्ट एलिफेंट कब लाया गया था? उन्नीस सौ बानवे में। उन्नीस सौ तिहत्तर में लाया गया था टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर कब लाया गया था? उन्नीस सौ तिहत्तर में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। संकोश नदी किन दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है? पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, असम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय या फिर त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल। तो संकोश नदी निकलती कहाँ से? भूटान से। कहाँ से निकलती है? भूटान से। जो भूटान से निकलती हुई अरुणाचल प्रदेश में आती है, उसके बाद असम और अरुणाचल प्रदेश की सीमा में प्रवाहित होती है। किस पे? असम और अरुणाचल प्रदेश की सीमा। तो ऑप्शन बी करेक्ट। कहाँ से निकलती है? भूटान से, और असम में जाके ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है।
निकलती भूटान से है और असम में ब्रह्मपुत्र में समा जाती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लेटराइट मिट्टी का निर्माण कैसे होता है? तो लेटराइट मिट्टी का निर्माण कैसे होता है? जो भारी वर्षा और निक्षालन कारण, किसके द्वारा? भारी वर्षा और निक्षालन के कारण। तो क्या है ऑप्शन ए, भारी वर्षा। लेटराइट मिट्टी कैसी होती है? एसिडिक, अम्लीय। कैसी होती है? अम्लीय। और ये सूख जाने के कारण, सूख सूख जाने के बाद अत्यंत कठोर हो जाती है, सूखने के बाद कठोर हो जाती है। इसकी प्रकृति कैसी है? एसिडिक। कैसे बनती है? भारी वर्षा से। डैम्पियर होसेज रेखा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? डैम्पियर होसेज खंबात की खाड़ी, पाक जलडमरूमध्य, मन्नार की खाड़ी या फिर सुंदरबन। डैम्पियर होसेज बनाई कब गई थी? उन्नीस सौ उनतीस तीस में। उन्नीस सौ उनतीस तीस के समय इसको बनाया गया था। कहाँ पर है ये? सुंदरबन की उत्तरी सीमा। कहाँ? सुंदरबन की उत्तरी सीमा का निर्माण करती है, जो कि वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल के 24 परगना जिला के समानांतर। किसके? पश्चिम बंगाल का 24 परगना जिला है, उसके समानांतर है। कौन सी? डैम डैम्पियर हॉसेज रेखा, जो सुंदरबन की उत्तरी सीमा बनाती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, टिटिकाका झील किन दो देशों के मध्य स्थित है? टिटिकाका झील किन दो देशों के मध्य स्थित है? Bolivia Argentina, Peru Uruguay, Bolivia Uruguay, Uruguay Argentina. तो निम्न में से किन दो देशों के बीच टिटिकाका झील अवस्थित है? टिटिकाका झील विश्व की सबसे ऊंची नौका नौगम्य झील है। याद रखना, विश्व की सबसे ऊंची की बात नहीं कर रहा हूँ, विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील, मतलब जिसमें नाव चलाई जा सके। ठीक है, तो क्या विश्व की सबसे ऊंची है। हाइट की बात करें इसकी कितनी है? अड़तीस सौ बारह मीटर लगभग। कितनी? अड़तीस सौ बारह मीटर। कहाँ पर है? बोलीविया और पेरू के बीच। किसके? बोलीविया और पेरू की सीमा पर, जो कि दक्षिण अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका। ठीक है, लाल रक्त कोशिकाओं को किस रूप में भी जाना जाता है? किसे? लाल रक्त कोशिकाओं को एरिथ्रोसाइट्स, प्लेटलेट्स, ल्यूकोसाइट्स या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आरबीसी को क्या कहते हैं? आरबीसी रेड, और एरिथ्रो का मतलब भी होता है रेड, तो और साइट्स का मतलब सेल। तो आरबीसी को क्या बोलते हैं? एरिथ्रोसाइट्स। क्या बोलते हैं? एरिथ्रोसाइट्स। ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं वाइट को, वाइट ब्लड सेल को क्या बोलते हैं? ल्यूकोसाइट्स। ठीक है, तो आरबीसी को क्या कहते हैं? एरिथ्रोसाइट्स। ये ऑप्शन करेक्ट।
सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है तो निम्नलिखित में से सूर्य की ऊर्जा किस कारण से उत्पन्न होती है? नाभिकीय संलयन, ऑक्सीकरण, नाभिकीय विखंडन या उपरोक्त सभी। तो सूर्य की एनर्जी किससे होती है? नाभिकीय संलयन से। किससे? नाभिकीय संलयन के द्वारा। किसके द्वारा होती है? नाभिकीय संलयन के द्वारा। सूर्य में नहीं, सूर्य के अलावा किसी किसी भी तारे में ऊर्जा, प्रकाश, ऊष्मा नाभिकीय संलयन द्वारा ही होता है। क्या? ऊष्मा, ऊर्जा या प्रकाश का जो उत्पन्न होता है किसके द्वारा होती है? नाभिकीय संलयन के द्वारा। इसमें क्या होता है? ड्यूटेरियम मिलके हीलियम बनाते हैं और एनर्जी रिलीज करते हैं। हाइड्रोजन के दो मिलके हीलियम का निर्माण करते हैं और एनर्जी रिलीज करते हैं। ठीक है, तो ना सूर्य की ऊर्जा किससे उत्पन्न होती है? नाभिकीय संलयन से। वाईमैक्स निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, जैव प्रौद्योगिकी, मिसाइल औद्योगिकी या फिर संचार प्रौद्योगिकी। तो वाईमैक्स किससे संबंधित है? संचार प्रौद्योगिकी, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। किससे? कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से। वाईमैक्स क्या होता है? जैसे वाईफाई देखा है, वो वाईफाई की तरह ही काम करता है, लेकिन घर के ऊपर छतों पर लगाया जाता है। जैसे पहले के एंटीना देखा होगा छत पर लगा हुआ, छत के बगल में पोल लगा देते हैं, इस पर लगा देते हैं। कैसा दिखता है? वाईफाई की तरह ही काम करता है। वाईफाई की रेंज कुछ मीटर तक होती है, इसकी रेंज कुछ किलोमीटर तक होती है। लगभग इसकी रेंज साठ से सत्तर किलोमीटर तक होती है। कितनी? साठ से सत्तर किलोमीटर रेंज तक कवर करता है। तो क्या है? वाईमैक्स के लिए होता है? संचार के लिए। ठीक है, चलिए आज के लिए इतने रखते हैं। Thank you. और प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you.